एक और व्रत रेसिपी लेके आ गए हैं, Navratri special, बहुत ही टेस्टी और आसान। ये ऐसी व्रत रेसिपी है, इसे आप व्रत के साथ साथ अदर टाइम में भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी होता है, अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी। हेलो एवरीवन, हमारे चैनल Food From Home में आपका स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं व्रत वाला स्नैक्स रेसिपी। इस मज़ेदार स्नैक्स रेसिपी को बनाने के लिए हमने कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी ले लिया है। आप व्रत में जो भी घी ऑयल खाते हैं वो आप ले सकते हैं। थोड़ा सा साबुत जीरा, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, इन दोनों को कुछ सेकंड भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक कप पानी। आधा कप फलाहारी आटा ले रहे हैं तो एक कप हमें पानी लेना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे मसाले। वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च का पाउडर, वन फोर्थ चम्मच जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार सेंधा नमक, व्रत वाला नमक है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम फ्लेम को कर देते हैं लो। अब इसमें हम ऐड करेंगे फलाहारी आटा। sama ke chawal का आटा है, इसे हमने घर में बना के तैयार किया है। ये बाज़ार में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। हमने sama ke chawal को ग्राइंडर जार में डाल के पीस के पाउडर फॉर्म में तैयार कर लिया है। अब इसे हम ऐड करेंगे और इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे। हमें ध्यान रखना है, इसे कंटिन्यू चलाते रहना है जिससे इसमें कोई लम्स ना बने। आटे ने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे उबला हुआ आलू। तो हमने दो आलू को बॉयल करके ग्रेट करके ले लिया है। इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी ऐड कर देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम डो फॉर्म में तैयार कर लेंगे। इस डो से आप पूरी पराठा भी बना सकते हैं। आप कोई भी शेप दे के स्नैक्स रेसिपी तैयार कर सकते हैं। आपकी इच्छा है डीप फ्राई करिए, सेलो फ्राई करिए, आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब ये डो फॉर्म में आ गया है तो गैस को करेंगे ऑफ। इधर हमने बर्फ़ी वाला ट्रे लिया है, आप कोई भी थाली ले सकते हैं। इसे हम घी या ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। sama ke chawal और आलू का जो हमने डो तैयार किया था इस पर हम अच्छे से फैला लेंगे। इसे हम ट्रायंगल शेप दे के बना रहे हैं। आप अपने मनपसंद स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल शेप दे सकते हैं। बड़ा छोटा जो भी आपको साइज पसंद है उस साइज में आप इसे कट करके स्नैक्स तैयार कर सकते हैं। इसे अच्छे से हमने फैला दिया है। अब इसे सेट होने के लिए ठंडा होने तक इसे हम छोड़ देंगे। ये देखिए ठंडा हो गया है, अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे हम अपने मनपसंद शेप में कट कर लेंगे। तो इसे हम ट्रायंगल शेप में कट करने वाले हैं।
आप अपने मनपसंद छोटा बड़ा जो भी शेप में कट करना चाहें आप कट कर सकते हैं। इस फलाहारी स्नैक्स रेसिपी को हम ट्रायंगल शेप देते हुए कट करेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरीके से हम सारे ट्रायंगल शेप में कट कर लेंगे। आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट इसे हम बहुत ही कम ऑयल या घी में तैयार करेंगे। बहुत ही टेस्टी होता है। इसे आप हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व करिए, बहुत टेस्टी लगता है। फलाहारी हरे धनिए की चटनी के इंग्रेडिएंट ऊपर मेंशन कर देंगे। अब इसे हम सेक लेते हैं। तो एक पैन में टू टेबल स्पून ऑयल लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है तो एक एक करके हम डाल देते हैं। फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। अभी इसे हम बिल्कुल टच नहीं करेंगे। दो से तीन मिनट नीचे से सिक जाए, फिर इसे हम पलट लेंगे। नीचे से सिक गया है तो इसे हम पलट लेते हैं। इसे अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। इसे हम फिर पलट लेते हैं। हर तरफ से अलटते पलटते हुए क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। ये देखिए, क्रिस्पी हो गया है। तो एक एक करके हम ऑयल को झटकते हुए निकाल लेंगे। है ना बहुत ही मज़ेदार व्रत वाला स्नैक्स रेसिपी। सेम प्रोसेस से हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेंगे। तो सेम ऑयल में एक एक करके हम डाल देते हैं। इसे भी अलट पलट के क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। जब हमें लगेगा कि इसमें ऑयल चाहिए तो एक से दो चम्मच ऑयल इसमें हम ऐड कर देंगे। दो चम्मच हमने ऑयल इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे अलट पलट के क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। नॉन स्टिक पैन है तो कम ऑयल में बहुत ही आसानी से क्रिस्पी हो जाता है। तैयार है हमारी फलाहारी स्नैक्स रेसिपी। अब इसकी हम प्लेटिंग कर लेंगे हरे धनिए की चटनी के साथ। तो कैसी लगी व्रत वाली टेस्टी क्रिस्पी मज़ेदार फलाहारी उपवास रेसिपी? अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.